प्रधान मंत्री नरेंदर सिंग आपके साथ जारखन में प्रधान मंत्री नरेंदर मूदी का मेगा शो होना अभी बाकी है पहली बार दो दिवस्य दोरे पर आए प्रधान मंत्री नरेंदर मूदी अपने भव्य स्वागत से गदगद थे लिहाजा एक सप्ताह के अंदर प्रधान मंत्री दोबारा जारखन की धर्ती पर हुंकार भरने की तैयारी कर रहे हैं 39 अप्रेल को प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी फिर से जारखन आएंगे हाला कि इस बार अभी सियासत भी शुरू हो गई है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी मिशन 2019 को लेकर शहर दर शहर चुनाव प्रचार करने में जुठे हैं गुरुबार की शाम वारानसी में प्रधान मंत्री ने रोडशो किया तुमानो पूरा वारानसी मोदी मै हो गया इस से पहले कुछ ऐसा ही नजारा 23 अप्रेल की श्राम राची में देखने को मिला था तो 24 अप्रेल को लोहर दगगा मोदी के रंग में रंग गया अब एक बार फिर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जारखंड के दौरे पर आ रहे हैं 29 अप्रेल को प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी गरेडी संसद्य शेत्र में रैली को संबोधित कर सकते हैं हालांकि अभी प्रधान मंत्री के कारेकरम का आपचारी का एलान नहीं हुआ है प्रधान मंत्री के दौरे को लेकर बीजेपी उत्साहित है मंतरी सीपी सिंग की दलील है कि प्रधान मंतरी देश के कोने कोने में जंता तक अपनी बात पहुचा रहे हैं 29 अप्रेल को जार्खन में पहले चड़न का मद्दान है ऐसे में गिरिडी में प्रधान मंत्री की रैली को लेकर विपक्ष हमलावर है विपक्ष को लगता है कि ये चुनाव आचार सहिता का उलंगन है और इसके लिए वो चुनाव आयोग से शिकायत भी करेंगे ने ने हम लोग बार बार फिर से एक शिकायत करेंगे क्योंकि जब आप उस प्रधान मंत्री जो ये चुनाव हो रहा है कहीं और चले जाने ज़ाएं जाम पर उस फेस का जो है ये कहीं और पर लेकिन प्रधान मंत्री की पुरानी सी आदत है सीट को प्रभावित करने के लिए पहला प्रधान मंत्री जो इस तरह के जो है न हरकत करते हैं अफसोच अनक है जब जब जिस प्रदेश में चुनाओ तो चुनाओ के दिन उजरूर जन सभाव रखते हैं चतरा पलामू लोहरदगा में 29 अप्रेल को वोटिंग चल रही होगी तो प्रधान मंत्री दूसरी ओर गिरिडी में रैली को संबोधित कर रहे होंगे हालांकि गिरिडी में 12 मै को वोटिंग है ऐसे में विपक्ष क्या कदम उठाता है देखने वाली बात होगी सौरब जिमीद्या राटी